हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से। मैं हूं the biker dude और आज हमारे पास है यामाहा की MT-15। जी हाँ दोस्तों, MT-15 एक बहुत ही बढ़िया बाइक है अपने सेगमेंट में। और वहीं कुछ फीचर्स या परफॉर्मेंस की बात करें तो ये BS6 compliant engine के साथ आती है, FI engine and VVA variable valve actuation के साथ, assist and slipper clutch, 6 speed transmission देखने को मिलता है, single channel ABS, dual disc और ऐसे ही बहुत सारे फीचर्स हैं। अगर बात करें इसके कलर्स की तो इसमें चार कलर्स देखने को मिलते हैं, metallic black, dark matte blue, ice fluo vermilion and monster energy Yamaha Moto GP edition. And हमारे पास जो कलर है वो आइस फ्लुओ वर्मिलियन है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अपने भाई को सपोर्ट करो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो शेयर करो, लाइक करो। मैंने बहुत सारी बाइक स्कूटर्स के रिव्यू अपने चैनल पर डाले हुए हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप Instagram पे हैं तो वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं इसके इंजन की तरफ और बात करते हैं इसके इंजन की। तो इसमें आपको देखने को मिलता है liquid cool 4 stroke 4 valve 155 CC का इंजन एंड जो इसकी मैक्सिमम हॉर्स पावर है 13.6 किलोवाट यानी कि 18.5 PS at 10,000 RPM। वहीं जो इसका मैक्सिमम टॉर्क है 13.9 NM at 8500 RPM। Clutch type इसका वेट मल्टीपल डिस्क है, फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है जैसे मैंने बताया। ऐसी चाबियां आती है अपनी Yamaha MT-15 के साथ। तो जो इसका हेडलैम्प है दोस्तों, यहाँ पे आपको bi functional LED headlight and position light देखने को मिलती है। देखेंगे आप जो इसका हेडलैम्प है नीचे की तरफ और जो पोजीशन लाइट या DRL जिसे कह सकते हैं LED है, दोनों ही LED है। इसकी टेल लाइट भी LED है और जो लुक है इसका आगे से बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ज़बरदस्त दिखती है आप देखेंगे तो। और पोजीशन लाइट के ऊपर ही आपको इंडिकेटर्स देखने को मिलेंगे, विंकर्स जो हैं। एंड इसमें आपको कोई वाइज़र नहीं मिलता, बट बिना वाइज़र के ही ये बहुत बढ़िया लुक देती है आगे से। और बढ़ते हैं इसके फ्रंट टायर की तरफ दोस्तों, तो इसमें आपको ट्यूबलेस टायर्स देखने को मिलते हैं और MRF के टायर्स आते हैं। तो फ्रंट टायर है जो उसके साइज़ की बात करें तो उसका साइज़ है 180 17 और 52 P की स्पीड रेटिंग है, ट्यूबलेस टायर है। और जो ब्रेक है फ्रंट में वो है डिस्क ब्रेक 282 mm की। और दोस्तों इसमें आपको सिंगल चैनल ABS देखने को मिलता है इस बाइक में। वहीं जो इसका सस्पेंशन है फ्रंट में वो है टेलीस्कोपिक फोर्क। और यहाँ आपको 155 सीसी का इंजन देखने को मिलता है जो कि liquid cool 4 stroke 4 valve के साथ आता है। वहीं जो इसमें ट्रांसमिशन टाइप है दोस्तों, जो गियर बॉक्स है 6 स्पीड मैनुअल गियर्स लगते हैं इसमें, 6 गियर्स इसमें लगते हैं, कांस्टेंट मैश एंड ये आती है असिस्टेंट स्लिपर क्लच के साथ। और ये जो पिलियन फुट रेस्ट है ये भी बढ़िया है, इसमें ग्रिप दी गई है। वहीं दोस्तों जो इस बाइक का फ्रेम टाइप है वो है डेल्टा बॉक्स। और बढ़ते हैं इसके टेल लाइट की तरफ तो देखेंगे आप टेल लाइट भी LED है और बहुत ही अच्छी लग रही है। वहीं इस नीचे की तरफ ये आप इंडिकेटर्स देखेंगे और इसके Exhaust या जो मफलर है उसका डिज़ाइन कुछ ऐसा है, ऐसा दिखता है।
और अब आते हैं इसके रियर टायर की तरफ दोस्तों। जो इसका रियर टायर है वो रेडियल ट्यूबलेस है, रेडियल टायर है। वहीं जो इसका साइज़ है रियर टायर का वो है 140 70 17 और 66 एच की स्पीड रेटिंग है, तो 17 इंच का टायर है। वहीं जो पीछे ब्रेक है डिस्क है और डिस्क है 220 mm की। सस्पेंशन जो आपको रियर में देखने को मिलती है लिंक्ड टाइप मोनोक्रॉस सस्पेंशन है। और जैसे मैंने पहले ही बताया था सिंगल चैनल एबीएस के साथ यह बाइक आती है। और इस तरह आप देखेंगे आपको साड़ी कवर देखने को मिलता है। और जो चेन है इसका, जो चेन कवर है पूरी चेन को नहीं कवर करता, ऊपर से कवर करता है हल्का हल्का, वो भी पूरा नहीं, जो कि एक बढ़िया लुक देता है बाइक को। और अब बात करते हैं दोस्तों इसकी सीट की। तो यहाँ पे आपको सिंगल सीट देखने को मिलती है, uni level seat with grab bar. तो साइड में ग्रैब बार भी है पिलियन के लिए, जो पकड़ सकता है, होल्ड कर सकता है। और सीट्स की बात करें तो सीट्स वाइड है, ठीक है, बढ़िया है, सिंगल सीट है, काफ़ी बीच में एक स्ट्रैप सा भी लगा है। एंड पिलियन सीट भी बढ़िया है। ये देखेंगे आप जो बार है इसका, जिसे आप होल्ड कर सकते हैं, तो ये भी काफ़ी बढ़िया है पिलियन के लिए। एंड पिलियन सीट बहुत ज़्यादा वाइड तो नहीं कह सकते, बट स्टिल वाइड है और राइडर के लिए तो है ही बढ़िया। अब बढ़ते हैं इसके फ्यूल टैंक की तरफ। तो फ्यूल टैंक पे आप ग्राफिक्स देखेंगे, यहाँ पे यामाहा का लोगो और MT-15 और ऊपर एक रेड सा कुछ लोगो बना हुआ है जो कि बढ़िया लुक देता है बाइक को। वाइट कलर के ऊपर है। और जो फ्यूल टैंक का आप कलर देखेंगे डुअल टोन है, बीच में ब्लैक सा एक स्ट्रिप निकलता है और दोनों तरफ वाइट है। और सेम ग्राफिक्स दोनों साइड पे हैं। वहीं जो इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 10 लीटर की है दोस्तों। Yamaha MT-15 का जो ओनर रिपोर्टेड Mileage बताया जा रहा है दोस्तों 45 किलोमीटर पर लीटर का बताया जा रहा है। और ये डिपेंड करता है आप कैसे राइड करते हैं और बाइक को कैसे मेंटेन रखते हैं, उस हिसाब से ये बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। वहीं जो इसकी चाबियाँ लगती है वो इसके फ्यूल टैंक पे लगती है, आगे की तरफ, हैंडल बार पे नहीं है। Left side of handle bar जो इस बाइक का है वहाँ पे जो बटन्स हैं, पहली बात ये असिस्टेंट स्लिपर क्लच के साथ आती है। बटन्स की बात करें तो यहाँ पे आपको हाई बीम, लो बीम और पास के लिए एक सिंगल स्विच मिलता है। हॉर्न का बटन देखने को मिलता है और इंडिकेटर बटन देखने को मिलता है इस साइड में। और बढ़ते हैं यहाँ right side of handle bar की तरफ, देखते हैं यहाँ क्या मिलता है। यहाँ आपको एक किल स्विच देखने को मिलता है और एक सेल्फ स्टार्ट देखने को मिलता है जिससे आप बाइक स्टार्ट कर सकते हैं। और अब हम बात करेंगे दोस्तों इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो यहाँ पे आप यामाहा की ब्रांडिंग देखेंगे और जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो फुली डिजिटल है। और दिखाता हूँ ये कैसे ऑन होता है। तो यहाँ पे आप हाई बडी का स्टार्टिंग में मैसेज देखेंगे जो कि ये दिखाता है। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो बढ़िया है काफ़ी। नीचे आपको दो बटन देखने को मिलते हैं, आप उसमें से चेंज वगैरह कर सकते हैं, अपनी ट्रिप्स वगैरह चेक कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती। और इसकी बात करें तो स्पीडोमीटर, टेकोमीटर और फ्यूल गॉज डिजिटल है। शिफ्ट टाइमिंग लाइट यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, वीवीए इंडिकेटर देखने को मिलता है, फ्यूल कंजप्शन इंडिकेटर देखने को मिलता है, गियर पोजीशन इंडिकेटर है इसमें, क्लॉक भी देखने को मिलती है।
और ये bike inbuilt side stand engine cut off switch के साथ आती है, जो कि एक बहुत ही बढ़िया फीचर है। वही जब इसे आप ऑफ करेंगे तो यहाँ पे आपको मैसेज दिखाता है ये सी यू करके। और अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की दोस्तों। जो इसकी ओवरऑल लेंथ है वो है 2020 mm की और इसकी विड्थ है 800 mm की। वहीं जो इसकी ओवरऑल हाइट है 1070 mm की है। सीट हाइट इसकी है 810 mm की और व्हील बेस 1335 mm का है। मिनिमम ग्राउंड क्लियरेंस इसका 170 mm का है और जो inner tube diameter for front fork है 41 mm का है। इसकी वेट की बात करें तो जो इसका कर्ब वेट है with oil and full fuel tank है 138 kg। और दोस्तों अगर इसके Price की बात करें तो इसके कलर्स के हिसाब से भी Price है, क्योंकि जो मॉन्स्टर वाला एडिशन है वो महंगा है इससे। अगर हम जो हमने रिव्यू किया है आइस फ्लो वर्मिलियन उसकी बात करें तो उत्तराखंड में इसका एक्स शोरूम Price है one lakh forty six thousand nine hundred rupees. ये एक्स शोरूम Price है और आपके सिटी, आपके शहर में जो Price होगा वो अलग होगा, तो आप अपने नज़दीकी यामाहा शोरूम में जाके चेक कर सकते हैं। वैसे ही मुझे ये कलर बहुत बेहतरीन लगा क्योंकि इसके व्हील्स भी आप देखेंगे ऑरेंज कलर किया हुआ है और बहुत ही बढ़िया लुक देते हैं बाइक को। और ये बाइक हमें प्रोवाइड की है दोस्तों रुद्र ऑटोमोबाइल्स, यामाहा का शोरूम है ऋषिकेश में। अगर आप भी यामाहा की कोई बाइक या स्कूटर लेना चाहते हैं और ऋषिकेश के आसपास रहते हैं, उत्तराखंड में ही कहीं, तो शोरूम में ज़रूर आइए, विजिट कीजिए। काफ़ी बढ़िया स्टाफ है, बढ़िया सर्विसेज हैं, आप बाइक देख सकते हैं और ले सकते हैं। और अब मैं आपको इसका Exhaust नोट सुनाता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये था Yamaha MT-15 का Detailed Review. वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसके कुछ सिमिलर बाइक्स जो मैं आपको you know आप कंसीडर कर सकते हैं बाइक लेने से पहले, यामाहा की खुद की F Z S F I या सुजुकी की जिक्सर, जिक्सर एस एफ, बजाज की पल्सर एन एस वन सिक्सटी है, यामाहा एफ जी एक्स है, अपाचे वन सिक्सटी है। तो कमेंट करके बताइए कि ये बाइक आपको कैसी लगी, ये कलर कैसा लगा, क्या फीचर इसमें सबसे बेस्ट लगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep riding and keep smiling.